इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं balmer lawrie के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 120.75 की करंट प्राइस चल रही है। आज की डेट में जो है हमें ऑलमोस्ट स्टॉक 6% से भी ऊपर के लेवल पे कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। इसका 52 वीक हाई की बात करेंगे तो 141.45 है और इसका 52 वीक लो 103.35 है। दोस्तों वीडियो बहुत ही शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिए। अभी तक आपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अब हम इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो मैंने इसको ट्रेडिंग व्यू वेबसाइट में ओपन किया है। ये वेबसाइट जो है टोटली फ्री है। आप यहाँ पे जो है गूगल पे आने के बाद ट्रेडिंग वेबसाइट ओपन करके आप फ्री में कोई भी कंपनी का चार्ट देख सकते हो। और मुझे पर्सनली बहुत ही अच्छी वेबसाइट लगती है क्योंकि यहाँ पे टूल्स भी वगैरह बहुत ज़्यादा दिए हुए हैं उन्होंने, तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो अभी देखिए दोस्तों ये जो टाइम फ्रेम लगाया है हमने वन डे टाइम फ्रेम में जो है इसको हमने सेट कर लिया है। स्टॉक जो है एग्जैक्टली इसी लेवल पे यानी कि 112 से लेके 113 तक का यानी कि एक रुपए का बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल जो है सपोर्ट जोन इसमें बन चुका है। स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम इसी लेवल के आसपास आने के बाद हमें इसमें बाइंग साइड मूवमेंट देखने को मिल चुकी है। स्टॉक एग्जैक्टली यहीं से ऊपर की ओर घूमता हुआ भी हमें दिखाई दे चुका है। अभी एग्जैक्टली इसी लेवल पे आने के बाद में स्टॉक अगेन जो है हमें 6% के ऊपर के लेवल पे कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। और एमएसीडी की भी बात करेंगे तो एमएसीडी भी हमें यहाँ पे स्ट्रांग दिखाई दे रहा है, एक बुलिश क्रॉसओवर भी दिखाई दे रहा है जीरो लाइन के ऊपर। अभी देखिए दोस्तों एग्जैक्टली जो है यहाँ पे बाइंग प्रेशर हमें यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। स्टॉक में अगर आप फ्रेश बाय का प्लान करते हो तो आपका जो है इसमें टारगेट निकल कर आ जाएगा 130 से लेके 131 का, क्योंकि स्टॉक जो है पहले भी इसी लेवल पे आने के बाद में हमें यहाँ से ही गिरावट देखने को मिल चुकी है, तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहेगी अगेन यहाँ पे आने के बाद हमें इसमें गिरावट देखने को मिल जाए। तो इसके लिए अगर आप यहाँ पे फ्रेश बाय का प्लान करते हो या फिर आप पहले से ही बाय करके स्टॉक को होल्ड कर रहे हो तो इसका वेट करिए, यहाँ तक के लेवल जो है इसमें आने वाले कुछ ही दिनों में अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं। हो सकता है 4 से 5 दिन में भी आ जाए, हो सकता है 10-15 दिन भी लगा दे। तो देखिए दोस्तों अगर आप बाय करके होल्ड कर रहे हो तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए, आने वाले दिनों में जो है हमें इसमें अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं अच्छे टारगेट्स। अभी देखिए अगर से ये लेवल भी ऊपर की ओर ब्रेक कर देता है तो ऑलमोस्ट हमें 140 के लेवल भी इसमें अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं। यहाँ से लेके यहाँ तक अगर हम ड्रॉ करेंगे तो ऑलमोस्ट 140 का लेवल भी इसमें अचीव होता हुआ दिखाई दे सकता है। दोस्तों कुछ इस तरह से टेक्निकल एनालिसिस किया जाता है। अगर आप भी टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो हमारा जो है कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैंने अपने इंस्टाग्राम की लिंक की चैनल की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक पे जो है हमें मैसेज करके पूछ सकते हो कोर्सेज के बारे में। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं इसके टिकर टेप वेबसाइट पर, वहां से सर्च करते हैं इसका ओवरव्यू, फोरकास्ट और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। अब हम आ चुके हैं टिकर टेप वेबसाइट पर। सर्च बॉक्स में कंपनी के नाम सर्च करने के बाद आपको लेफ्ट साइड कंपनी का नाम शो करेगा और उसके नीचे इसकी करंट प्राइस भी शो करेगी। हम यहाँ पे जो है इंट्रिंसिक वैल्यू चेक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो current price is less than the intrinsic value, जो कि हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट है। आरओई वर्सेस एफडी रेट की बात करेंगे तो यहाँ पे बैंक एफडी रेट से भी बहुत ही अच्छे रिटर्न हमें इसमें जनरेट होते हुए दिखाई देते हैं।
डिविडेंड की बात करेंगे तो बहुत ही अच्छा और अट्रैक्टिव डिविडेंड हमें इसमें देखने को मिलता है। Entry point, good time to consider, stock is not in overbought zone, मतलब आप यहाँ से फ्रेश बाय कर सकते हो क्योंकि स्टॉक जो है ओवरबॉट जोन में नहीं है। सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म या फिर स्विंग ट्रेडिंग के लिए इन्वेस्ट करेंगे तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है उसमें इन्वेस्ट करना होता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चेक करते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 2019 से लेकर 22 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो बहुत ही बढ़िया तरीके से कंपनी की ग्रोथ हमें यहाँ पे ईयर बाय ईयर दिखाई दे रही है। तो इसके लिए स्टॉक भी जो है ऊपर की ओर हमें जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पे चेक करते हैं ये कंपनी जो है स्मॉल कैप कंपनी है और इसके फोरकास्ट की बात करेंगे तो यहाँ पे जो है कोई भी डेटा अनअवेलेबल, मतलब कि डेटा अवेलेबल नहीं है। तो अभी देखिए दोस्तों, रिसेंटली जो है इनके अर्निंग्स रिलीज हुई है, बलराम, बल, balmer lawries investment consolidated net profit rise 29% जो है इसका क्वार्टरली रिजल्ट्स के अंदर राइज देखने को मिला है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो इसके लिए स्टॉक में भी जो है हमें आज के दिन में बहुत ही अच्छा मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो जो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।